हेलो दोस्तों, मेरा नाम नारायण है और एक और इस वीडियो में मैं आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और इस वीडियो में हम देखेंगे Collision क्या होता है और Collision Domain क्या होता है, तो उसे समझने की कोशिश करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हमें पता होना चाहिए दोनों में डिफरेंस क्या है और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है और हम इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं, वो बेसिक चीज़ें देखेंगे यहाँ पे। तो स्टार्ट करते हैं। Collisions are part of the operation of Ethernet. Simple सी चीज़ है, ये ईथरनेट का जो ऑपरेशन है उसका एक पार्ट है, ठीक है। Collision occurring when two stations attempt to communicate at the same time. ये कब होता है जबकि मेरे पास दो कंप्यूटर है, सपोज ये एक कंप्यूटर ये है और एक कंप्यूटर ये है, दोनों एक ही टाइम पे कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो this topic describes how collision occur online. तो हम इसमें यही सीखेंगे कि किस तरीके से Collision यहाँ पे होता है, ठीक है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इतने में समझ में आ जाना चाहिए कि Collision क्या है। आ, दो सिस्टम एक ही टाइम पे अगर कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं तो उस वक्त Collision अकर होता है या Collision हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, I can not get to the payroll server, ये एक यूज़र है और एक है I could have walk to finance by now, तो ये तो कर छोड़ो, बट इस इमेज से पता चल रहा है इसका मतलब क्या है। ये Collision हो रहा है यहाँ पे, ये भी डेटा सेंड हो रहा है यहाँ पे और ये भी कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे जाके Collision हो रहा है। और डिटेल में देखते हैं। Collisions are by products of the C S M A slash C D, इसे carrier sense multi access collision detection method बोलते हैं। ये मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में क्या होता है डिटेल में। तो ये क्या है, प्रोडक्ट्स है इसके, C S M A slash C D method used by Ethernet. तो ये कैसे यूज़ करती है इसके बारे में मैं बताऊंगा मैं। And in an Ethernet network, हमारे पास अगर कोई ईथरनेट का नेटवर्क है, many devices share the same segment, बहुत सारी डिवाइसेस लगी हुई हो तो, लगी हो तो वो सेम सेगमेंट को शेयर करती है। Despite listening to see if the media is free, stations में ट्रांसमिट साइमल्टेनियस साइमल्टेनियसली। कहने का मतलब ये है कि सपोज यहाँ पे मेरे पास और भी कंप्यूटर्स हैं, तो ये क्या है, ये ये नहीं देखेंगे कि ये जो हमारे पास जो मीडिया है, ये केबल है या ये जो पाथ है वो फ्री है कि नहीं है, और चेक भी नहीं करेंगे और डेटा भेज देंगे। सपोज यहाँ पे एक और कंप्यूटर लगा है, यहाँ पे एक और कंप्यूटर लगा है, ठीक है, तो ये चार के चार या ये दो के दो डे, डेटा ट्रांसमिट करने की कोशिश करेंगे, तो उस कंडीशन में क्या है, Collision हो जाता है। If two or more stations on shared media transmit at the same time, a collision result and the frames are destroyed. अगर ऐसे होता है, सपोज ये एक ही वायर है हमारे पास और इस पे ही अगर Collision हो रहा है, तो उस उस कंडीशन में क्या है, डेटा डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अवॉइड करने के लिए एक मेथड यूज्ड होती है जिसे C S M A slash C D कहते हैं। ये क्या है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ये कैसे काम करता है, ठीक है।
तो Collision आई होप कि क्लियर हो गया होगा Collision किसे कहते हैं। नेक्स्ट इसी को हम और देखेंगे डिटेल में। When the sending station recognize that recognize the collision event, अब सपोज यहाँ पे Collision का पता चल गया है यहाँ पे किसी एक डिवाइस को, they will transmit a special jam signal for a predetermined time so the devices on the segment will know that the frame has been corrupted and stop communicating. कहने का मतलब ये है, सपोज अभी यहाँ क्या हुआ है, ये मेरा A है और ये B है, ठीक है। तो अभी A को पता चल गया है कि यहाँ पे Collision हुआ है, तो यहाँ पे क्या है, एक सिग्नल, जैम सिग्नल को ये जनरेट करेगा और ये यहाँ पे अगर और भी सिस्टम लगे हुए हैं या कुछ लगे उनको कम्युनिकेट होगा, उसको शेयर करेगा, तो इनको पता चल जाएगा कि हमारा जो डेटा है वो करप्ट हो गया है, इसको भी पता चल जाएगा कि डेटा करप्ट हो गया है। तो उस वक्त क्या है, कम्युनिकेशन बंद हो जाएगा। दूसरी चीज़ क्या होगी, The sending station will uh, then begin a random timer that must be completed before attempting to retransmit the data. अभी क्या है, एक यहाँ पे एक रैंडम टाइमर स्टार्ट होगा ये हमारे सेंडिंग स्टेशन पे बिफोर uh, जो हमारा attempting to retransmit the data. दूसरा फिर से अगर इसको रिट्रांसमिट करना है तो उससे पहले एक रैंडम टाइमर को ये कंप्लीट करेगा, चेक करेगा कि अभी ये क्या स्टेटस है उस मीडिया का। As networks become larger and use more bandwidth, suppose अब हमारे पास अगर नेटवर्क बहुत बड़ा है, it becomes more likely that station will attempt to transmit data simultaneously and collision will occur. अगर हमारे पास बहुत बड़ा नेटवर्क है, बहुत सपोज ये एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, ये ऐसा कुछ बहुत बड़ा नेटवर्क हो गया, सब ये एक एक कंप्यूटर यहाँ लगे, यहाँ पे ये लगा, यहाँ पे लगा, तो उस कंडीशन में क्या है, बहुत सारी डिवाइसेस साइमल्टेनियसली डेटा ट्रांसमिट करने की कोशिश करेगी, उस कंडीशन में Collision अकर होने के चांसेस रहते हैं। The more collision that occur the worse the congestion becomes. मतलब अब, अब हमारे पास अगर Collision यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है तो हमारे नेटवर्क में कंजंक्शन होगा, स्पीड कम हो जाएगी and network accessibility can become slow और नॉन एग्जिस्टिंग। वही मतलब कहने का मतलब ये था कि अगर इधर बहुत सारा हमारे पास अगर वो हो रहा है Collision तो यहाँ कंजंक्शन हो जाएगा और हमारा हम नेटवर्क को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होगी। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखेंगे, adding a hub to an Ethernet LAN can overcome the limits of the distance a frame can travel on a segment before the uh, signal degrades. अभी यहाँ पे क्या है, एक हमारे पास एक है डिवाइस, उसको हम यूज़ कर सकते हैं हब। हब शुरू में यूज़ हुआ, उसके बाद में ब्रिज, फिर स्विचेस, ये तो हब क्या है, एक छोटा नेटवर्किंग डिवाइस है, वो भी आठ पोर्ट के आते हैं। तो सपोज हम उसको यहाँ पे मिडिल में लगा सकते हैं, यहाँ पे अभी इनके बीच में कम्युनिकेट कराना है तो, तो इससे क्या है, थोड़ा सा डिस्टेंस कम हो जाएगा और Collision होने के चांसेस कम हो जाएगा।
But hubs can not improve the collision issues. But इससे क्या है, जिस, जो हमारा डेटा ट्रेवल होगा उसका डिस्टेंस कम होगा और उनको थोड़ा सा स्ट्रेंथ डिग्रेड नहीं होगा। बट ये स्टिल ये हमारा क्या है, Collision को इम्प्रूव नहीं कर सकता है, इसको ज़्यादा हेल्पफुल नहीं है, but still we can use it. ठीक है, तो अब हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में Collision Domain. आई होप कि Collision क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, Collision क्या होता है। ठीक है, अब हम यहाँ पे देखेंगे Collision Domain. यहाँ पे दो चीज़ें हो रही हैं, Collision और एक डोमेन। Collision समझ में आएगा कि Collision क्या होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं हम, in expanding an Ethernet LAN to accommodate more users with more bandwidth requirements, you can create separate physical network segments. तो ये फिजिकल, इसको हम एक तरीके से सेगमेंट बोल सकते हैं। ये एक सेगमेंट है, ये दो, दो सेगमेंट है, ये तीन सेगमेंट है, ये चार सेगमेंट है। और इस, अभी क्या है, सपोज हमारा बिजनेस बढ़ रहा है तो उस कंडीशन में हमको ऐसे बनाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इसको क्या है, इसी को हम बोलते हैं you can create separate physical network segments called collision domains. तो इन्हीं को हम एक, एक, इसको एक सेपरेट डोमेन बोल सकते हैं। ये एक सेपरेट डोमेन है, ये एक एक सेपरेट डोमेन है, एक, एक सेपरेट डोमेन है और ये एक, एक सेपरेट डोमेन है। अगर इनके बीच में Collision होता है तो वो एक हमारा Collision Domain कहलाएगा। So collisions are limited to an domain rather than the entire network. तो वही कहने का मतलब है। तो ये क्या है, एक डोमेन तक लिमिटेड है रादर देन एंटायर नेटवर्क। तो इस, इस टॉपिक में हम वही देखेंगे। This topic describes collision domains. Next slide को मूव करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। In traditional Ethernet segment the network devices compete for the same bandwidth with only one device being able to transmit data at a time. तो यहाँ पे क्या है, अभी हमारे पास जो नेटवर्किंग की बात करें हम, नेटवर्क ईथरनेट सेगमेंट की बात करें, तो यहाँ पे क्या है, जो नेटवर्क डिवाइसेस है वो कम्पीट करती है फॉर द सेम बैंडविड्थ। तो हर एक डिवाइस क्या कर, आ, कोशिश करती है कि उनको आ, सम, सबको सब, आ, सारी डिवाइसेस को सेम बैंडविड्थ मिले। और दूसरा क्या है, आ, ये होना चाहिए कि एक डिवाइस एक ही टाइम पर डेटा ट्रांसमिट करे। दूसरा चीज़ है, the network segment that share the same bandwidth are known as collision domains. ठीक है, तो अभी वही चीज़ यहाँ पे है। सपोज इस डिवाइस की बात करें हम, तो ये डिवाइसेस चार स, स, सभी तरफ क्या है, सेम बैंडविड्थ प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, तो ये होना चाहिए बेसिकली, और इसी को हम Collision Domain बोलते हैं। Because when two or more device within that segmentary, segment try to communicate at the same time, collision may occur. ठीक है, तो वही चीज़ कहने का है कि अगर अभी इस सेगमेंट में अगर दो डिवाइसेस कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रही है, सपोज यहाँ पे एक और मशीन है, तो Collision होने के चांसेस हैं।
It is possible, however, to use other network devices operating at layer 2 and above of the OSI model to divide a network into segment and reduce the number of devices that are uh, competing for bandwidth. तो हम क्या है इस इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए uh, क्या कर सकते हैं, लेयर टू के ऊपर या लेयर टू के ऊपर जो डिवाइसेस यूज़ होती है उनको हम यूज़ कर सकते हैं और उनको हम छोटे-छोटे और सेगमेंट में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़ यहाँ पे है, each new segment then result in a new domain, collision domain. More bandwidth is available to the devices on the segment and collision in one uh, collision domain do not interfere uh, with the working of the other segment. कहने का मतलब ये है, सपोज अगर मैं यहाँ पे एक स्विच लगा लेता हूँ, ठीक है, अब मेरे पास एक इधर बन गया, एक इधर बन गया, एक इधर बन गया, एक इधर बन गया। अभी यहाँ पे आ, एक सेपरेट नेटवर्क बना लिया मैंने, एक सेक्स, एक, सेक, एक सेपरेट सेगमेंटेशन बना ली इधर पे, इधर पाँच है। तो अगर सपोज यहाँ पे मेरा एक Collision Domain बनता भी है तो ये क्या करेगा, दूसरे एंड पे ये वाले नेटवर्क को इम्पैक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको अवॉइड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था, बेसिक Collision क्या है और Collision Domain क्या है। आई होप कि आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। आप ज़्यादा वीडियो, ज़्यादा वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ये ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरा चैनल का यूआरएल यहाँ पे दिया हुआ है और वहाँ पे MCITP और CCNA के भी वीडियो मिल, मिल, मिलेंगे आपको। आई होप कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहेगा और I hope you will enjoy this video and thanks watching for this video.